हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। और एक और नए ब्लॉग की नई सुबह के साथ शुरुआत हो गई है। और मेरी हालत देख के आप लोग बता सकते हैं कि आज हमारे यहाँ गाँव में कितनी ठंड है। और अब तो हल्का हल्का यहाँ कोहरा भी पड़ने लगा है, आप लोग देख सकते हैं। और अभी सुबह के साढ़े छः के अराउंड हो गया है, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं कि प्यारे प्यारे से सूरज दादा भी दिखाई देने लग गए हैं। अभी शायद आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा, मैं दिखाऊँगी अभी बैक कैमरे से आप लोगों को शायद दिख रहा है अब, आप लोग देख सकते हैं। और चलिए आप लोगों को दिखाते हैं। और अब मैं अभी खेत गेट पे खड़ी हूँ अपने और जा रही हूँ ना तुलसियाँ के पत्तियाँ लेने में, क्योंकि चाय बनने की शुरुआत हो गई है।
हेलो फ्रेंड्स, पहले ही मैं बता देती हूँ आप सब लोगों को कि ये जो क्लिप है, ये जो पूरा का पूरा वीडियो है, ये छः सात दिन पहले का है, क्योंकि जब से मैंने डालना वीडियो बंद किया था ये तभी का वीडियो है, क्योंकि ना इसके बाद मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई तो मैंने वीडियो ना एडिट कर सकी और ना ही वॉइस ओवर दे सकी। और मुझे बस वही खांसी, जुकाम, बुखार, वायरल फीवर वगैरह हुआ था। अब थोड़ा बहुत ठीक है तो मैंने सोचा एडिट करके वॉइस ओवर दे देती हूँ। तो यहाँ पे सुबह के बज रहे हैं सात और साथ ही साथ मैंने तोड़ लिया है तुलसी की पत्तियाँ और तुलसी की पत्तियों को तोड़ने के बाद बस मैं आ गई हूँ घर के अंदर, क्योंकि मेरी बहन यहाँ पे चाय बना रही है और आज मैं जाने वाली हूँ अपने बुआ के घर, क्योंकि वहाँ पे कुछ काम था, इस वजह से मैं जाने वाली हूँ। और चाय बनने के बाद सुबह सुबह मेरी बहन यहाँ पे ना हरे वाले जो बड़े मिर्च होते हैं तो उनको भर के फ्राई करने वाली है। ये हमारे यहाँ बहुत खाए जाते हैं, ठंडियों के मौसम में ये आने लगते हैं और अच्छे लगते हैं खाने में। किसी भी खाने के साथ साइड डिश की तरह ना इसको खा सकते हैं, जैसे भरवा बैंगन वगैरह हुआ ना, तो ऐसे ये भी बनते हैं। और आज के खाने में हमारे यहाँ है ये हरी मिर्च का भरवा और ये तहरी बनी हुई है, क्योंकि हमारे यहाँ आज ताज़ा ताज़ा मट्ठा भी बना हुआ है, तो इसके साथ ना तहरी या खिचड़ी बहुत अच्छी लगती है। तो बस ये बना हुआ है नाश्ते में। और इसके बाद बज रहे हैं दस और हम लोग तैयार हो रहे हैं, मैं और मेरा भाई और मेरा बेटा जाने वाले हैं बुआ के घर। तो बस हम लोग तैयार हो गए हैं और निकलने वाले हैं। यहाँ पे हमारी रिक्शा भी आ चुकी है और बस इसी रिक्शे पे बैठ के हम लोग बस स्टॉप तक जाएंगे। आगे का सफ़र मेरा बस से रहेगा और बस से जाएंगे हम लोग। यहाँ पे मेरी मम्मी बाबू को ले रही हैं कि आ जाओ बेटा, तुम मत जाओ, तो वो ना ना कर रहा है। और हम हम लोग पहुँच गए हैं इस समय बस स्टॉप पे और बस स्टॉप पे दुकान देखते ही मेरा बेटा बहुत परेशान हो गया, उसको चाहिए चीज़ तो वो आ गया है चीज़ लिखने के लिए।
और जो गाँव के बस स्टॉप होते हैं ना, वो शहरों के जैसे बिल्कुल भी नहीं होते हैं, वहाँ का व्यू बहुत अच्छा होता है। ये हमारे गाँव के पास का ही एक बस स्टॉप है, छोटा सा है बिल्कुल। तो ये देखिए यहाँ पे मेरा बाबू लड्डू लेने की ज़िद में खड़ा था तो उसको अब लड्डू भी चाहिए तो मेरा भाई लड्डू पैक कराने गया है। उसको जो चीज़ अच्छी लगती है वो अपनी फेवरेट चीज़ तो कभी नहीं छोड़ता है। और आज का व्लॉग अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और ये देखिए यहाँ पे हम लोग बस में बैठ चुके हैं, मैं और मेरा भाई, और हम लोग जा रहे हैं अपने बुआ के यहाँ। और रास्ते में थोड़ी बहुत उबड़-खाबड़ जगह है जो मैं आप लोगों को दिखाना चाह रही हूँ कि गाँव में ऐसे होते हैं, खेत खलिहान वगैरह दिखते हैं, बहुत अच्छा लगता है। ऐसा लगता है ना कि हम लोग लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हैं। और ये देखिए यहाँ पे हम लोग शायद पहुँच चुके हैं और बुआ के घर से कोई मुझे लेने वा, लेने आने वाले हैं तो बस उसी के इंतज़ार में हम लोग बैठे हैं। और ये जो सड़क जा रही है मेरे बुआ के घर जा रही है और हम लोग पहुँच गए थे और रात में हम लोगों ने कोई भी वीडियो नहीं बनाया क्योंकि किसी के घर जाके तुरंत वीडियो बनाना अच्छी बात नहीं है और अच्छा नहीं लगता है। इसलिए सुबह जब मैं नहा धो के तैयार हुई हूँ, ये वीडियो तब का है। और इसके बाद यहाँ पे मेरा भाई और मेरा बेटा भी तैयार हो गए हैं, खड़े हो गए हैं, कहीं जाना है हम लोगों को उसके लिए। और ये देखिए हम लोगों को एक मंदिर में दर्शन करने जाना है एक्चुअली, इसलिए हम लोग आए हैं यहाँ पे। और ये देखिए यहाँ पे मेरे बुआ जी के द्वार का मतलब नज़ारा है ये अनार का पेड़ आप लोगों को दिखा होगा, ये पपीते भी लगे हुए हैं। और ये थोड़ा बाग टाइप का है, छोटा सा बागीचा उन्होंने बना रखा है जहाँ पे जानवर वगैरह भी रहते हैं। ये देखिए भैंस है और छोटे बड़े पेड़ हैं यहाँ पे। और ये देखिए बुआ की देवरानी के घर का नज़ारा, ये घर तो नहीं कहूँगी ना जहाँ पे जानवर वगैरह रहते हैं, ये वो एरिया है। और यहाँ पे ये देखिए संतरे भी लग रखे हैं। और हाँ, ये हमारे घर की तरह खट्टे वाले नींबू नहीं है, ये प्योर संतरे हैं। संतरे जिसको आप लोग जानते होंगे कश्मीर वगैरह में होते हैं ना, ये वो हैं। ये खट्टा नींबू नहीं है। और मेरे यहाँ तो संतरे जैसे दिखते हैं पर वो नींबू है, पर ये संतरे हैं जो कि पकने लगे हैं और रोज़ तोड़े भी जाते हैं। तो ये देखिए कितने हरे भरे अच्छे लग रहे हैं, मुझे भी अच्छे लग रहे थे देखने में, मैंने तो दो तीन तोड़े भी थे और अच्छे लगते हैं देखने और खाने में फ्रेश फ्रेश। वैसे कहीं तो जल्दी नज़र ही नहीं आते हैं, बस तोड़े हुए बाज़ार में ही मिलते रहते हैं। और ये देखिए बस वहाँ से निकलने के बाद।